नहीं, देखिए, ललन जी lalu yadav के बहुत करीब हो चुके हैं। नीतीश जी ने उसको भांप लिया और समय से पहले उनको अध्यक्ष पद से हटा दिया गया। ललन जी lalu yadav से मिलकर आगे आने वाले दिनों में कई तरह का खेल खेल सकते।
बिहार की मौसम तो ठंड है, लेकिन बिहार की राजनीति काफ़ी गर्म है। एक तरफ जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के इस्तीफे की बाद बिहार की सियासत काफ़ी गर्म हो गई, तो वहीं अब तमाम पार्टियों की बैठक की दौर शुरू हो गई है। बता दें, nitish kumar एक तरफ अपने पदाधिकारियों के साथ बैठक कर रहे हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद, वहीं BJP भी बड़ी बैठक बुलाई है। एक तरफ सुशील कुमार मोदी, नित्यानंद राय और गिरिराज सिंह बड़ी बैठक कर रहे हैं प्रदेश कार्यालय BJP में। बिहार के प्रदेश कार्यालय में बड़ी बैठक बुलाई गई है और तमाम पदाधिकारी जो है मिलजुल कर बैठक कर रहे हैं। ये तमाम जो बैठक है, क्या कुछ कारण निकल के आएगा, बता दें कि देखिए, बैठक में जिस तरीके से nitish kumar ललन सिंह को अचानक राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटा दिए, कहीं ना कहीं ये भी बातें निकल कर सामने आ रही हैं कि ललन सिंह की जो नज़दीकियां हैं वो लालू प्रसाद यादव से ज़्यादा बढ़ गई थी, इसीलिए वो जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटाए। लेकिन अब अंदर खाने से खबर ये भी आ रही है कि कहीं ना कहीं nitish kumar जो है वो फिर से एनडीए के साथ जाने वाले हैं। क्या फिर से nitish kumar एनडीए के साथ जाएंगे? क्या फिर से nitish kumar की एंट्री जो है BJP में हो जाएगी? इन दोनों का गठबंधन जो है फिर से हो जाएगा? क्या फिर से महागठबंधन टूटेगा? 2024 के चुनाव में क्या कुछ देखने को मिलेगा? ये एक बड़ा सवाल है। निखिल आपको जिस तरीके से तस्वीर दिखा रहे हैं, बड़ी बैठक है और नित्यानंद राय तमाम जो नेता हैं, शीर्ष नेता हैं, वो बैठक कर रहे हैं, तमाम बातों पर चर्चाएं कर रहे हैं। देखिए, चर्चा काफ़ी अहम हो गई है क्योंकि जिस तरीके से nitish kumar ने जो फैसला लिया है उसके बाद अब बिहार में भी बड़े खेल होने वाले हैं। 2000 लोकसभा चुनाव नज़दीक है, 24 में लोकसभा चुनाव है, उसके बाद जो है काफ़ी अहम फैसले लिए जाएंगे। क्या nitish kumar का जो साथ है फिर से एनडीए के साथ जाएगा? हालांकि तमाम जो खबरें हैं वो ऐसे निकल कर सामने आ रही हैं कि फिर से एनडीए के साथ क्या nitish kumar जाएंगे। हालांकि तमाम जो नेता हैं वो ऐसे तो कह रहे हैं, सुशील कुमार मोदी ने बयान भी दिया है कि nitish kumar के लिए BJP के रास्ते बंद हैं, BJP के एक भी दरवाज़ा नहीं खुला हुआ है।
नहीं, देखिए, ललन जी lalu yadav के बहुत करीब हो चुके थे और जनता दल यू के एक धड़े को तोड़कर तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाने की पूरी उनकी तैयारी हो चुकी थी। नीतीश जी ने उसको भांप लिया और समय से पहले उनको अध्यक्ष पद से हटा दिया गया है। लेकिन देखिए, ललन जी चुप बैठने वाले आदमी नहीं है और इसलिए ये तो खेल की शुरुआत है, ये खेल का पटाक्षेप नहीं है, या आगे कई और गुल खिलने वाले हैं। थोड़ा इंतजार कीजिए, क्योंकि जिस तरह से अपमानित करके ललन सिंह को हटाया गया है, ललन जी इसको कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, स्वीकार नहीं करेंगे और इसलिए ललन जी lalu yadav से मिलकर आगे आने वाले दिनों में कई तरह का खेल खेल सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि lalu yadav को लगता है कि पता नहीं भविष्य में क्या होगा, जितना जल्दी वो अपने बेटे को मुख्यमंत्री बना दो, और उसका एक ही तरीका कि जनता दल यू को तोड़कर 12-14 विधायक अगर साथ में आ जाएं तो जिस दिन lalu yadav चाहें तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बन सकते हैं। और देखिए, नहीं देखिए, वो तो अवश्यंभावी है।
यानी जेडीयू में टूट तय है।
दो चीजें देखिए, जनता दल यू का राज्य में मर्जर तय है, नीतीश जी का बिहार छोड़कर केंद्र की राजनीति में जाना और तेजस्वी का मुख्यमंत्री बनना तय है, और जनता दल यू का टूटना तय है, क्योंकि जनता दल यू के अंदर एक बड़ा खेमा है जो BJP के साथ समझौता चाहता है और एक खेमा है जो राष्ट्रीय जनता दल के साथ समझौता चाहता है। BJP के दरवाजे बंद हैं, अगर कोई आना चाहे हम उसको स्वीकार करेंगे, लेकिन हम जनता दल यू के साथ मिलकर या nitish kumar के साथ मिलकर बिहार में कोई सरकार नहीं बना।
निखिल, कहीं ना कहीं अब बैठक से ये निकलकर सामने आ रहा है कि फिर से क्या nitish kumar का साथ है, BJP साथ जाएगी, क्या nitish kumar फिर से BJP के साथ जाएंगे? इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें deswanews के साथ। धन्यवाद।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।